जय श्री राधाकृष्ण भगवान जी की, जय श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। कार्तिक मास महात्म्य के अध्याय 1 से लेकर अध्याय 32 तक की कथा को आप हमारे चैनल पर सुन चुके हैं, तो अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं कार्तिक मास महात्म्य के 33वें अध्याय की परम पावन कथा। इस कथा में राजा पृथु जी के पूछने पर देवऋषि नारद जी ने कार्तिक मास के व्रत के उद्यापन की विधि को बताया था। तो अब हम आपको वही कथा सुनाने जा रहे हैं। तो कार्तिक मास महात्म्य के 33वें अध्याय की कथा इस प्रकार है। राजा पृथु आज देवऋषि नारद जी से कहने लगे हैं कि हे मुनिवर, अब मैं कार्तिक मास के व्रत के उद्यापन की विधि को सुनना चाहता हूँ, सो अब आप कृपा करके सुनाइए। तब देवऋषि नारद जी कहने लगे हैं कि हे राजन, कार्तिक मास के उद्यापन की विधि का मैं तुमसे पूर्ण वर्णन करता हूँ, इसको श्रद्धा भावना से सुनना। हे राजन, कार्तिक मास के व्रत का पालन करने वाला मनुष्य कार्तिक शुक्ला चतुर्दशी को व्रत की पूर्ति और भगवान विष्णु की प्रीति के लिए उद्यापन करे। तुलसी जी के ऊपर एक सुंदर मंडप बनवाएं, उसे केले के खंभों से संयुक्त करके नाना प्रकार की धातुओं से उसकी विचित्र शोभा बढ़ाएं। मंडप के चारों ओर दीपकों की श्रेणी सुंदर ढंग से सजा कर रखें। उस मंडप में सुंदर बंधनवारों से सुशोभित चार दरवाजे बनाएं और उन्हें फूलों तथा चंवर से सुसज्जित करें। द्वारों पर पृथक पृथक मिट्टी के द्वारपाल बनाकर उनकी पूजा करें। उनके नाम इस प्रकार हैं: जय, विजय, चंड, प्रचंड, नंद, सुनंद, कुमुद और कुमुदाक्ष। उन्हें चारों दरवाजों पर दो दो के क्रम से स्थापित कर भक्तिपूर्वक पूजन करें। तुलसी जी के जड़ के समीप चार रंगों से सुशोभित सर्वतोभद्र मंडल बनावें और उसके ऊपर पूर्ण पात्र तथा पंचरत्न से संयुक्त कलश की स्थापना करें। कलश के ऊपर शंख चक्र गदाधारी भगवान विष्णु का पूजन करें। भक्तिपूर्वक उस तिथि में उपवास करें तथा रात्रि में गीत, वाद्य, कीर्तन आदि मंगलमय आयोजनों के साथ जागरण करें। जो भगवान विष्णु के लिए जागरण करते समय भक्तिपूर्वक भगवान के भजनों का गान करते हैं, भगवान के नाम का संकीर्तन करते हैं, वे सैकड़ों जन्मों की पाप राशि से मुक्त हो जाते हैं। उसके बाद पूर्णिमा तिथि में एक सपत्नीक ब्राह्मण को निमंत्रित करे। प्रातःकाल स्नान और देव पूजन करके वेदी पर अग्नि की स्थापना करें।
और अतो देव इत्यादि मंत्र के द्वारा देवाधिदेव भगवान की प्रीति के लिए तिल और खीर की आहुति दें। होम की शेष विधि पूरी करके भक्ति पूर्वक ब्राह्मणों का पूजन करें और उन्हें यथाशक्ति दक्षिणा देवें। भगवान द्वादशी तिथि को शयन से उठे, त्रयोदशी को देवताओं से मिले और चतुर्दशी तिथि को सबने उनका दर्शन और पूजन किया। इसलिए उस तिथि में भगवान की पूजा करनी चाहिए। गुरु की आज्ञा से भगवान विष्णु की स्वर्णमयी प्रतिमा का पूजन करें। इस पूर्णिमा को पुष्कर तीर्थ की यात्रा श्रेष्ठ मानी गई है। कार्तिक मास में इस विधि का पालन करना चाहिए। जो इस प्रकार से कार्तिक के मास के व्रत का पालन करते हैं वे धन्य हैं, वही पूजनीय हैं, उन्हें उत्तम फल की प्राप्ति होती है। हे राजन, जो भगवान विष्णु की भक्ति में तत्पर होकर कार्तिक में व्रत का पालन करते हैं, उनके शरीर में स्थित सभी पाप तत्काल नष्ट हो जाते हैं। जो श्रद्धापूर्वक कार्तिक मास के उद्यापन की कथा को सुनता है या सुनाता है, वह भगवान विष्णु का सायुज्य प्राप्त कर लेता है, अर्थात उसको श्री हरि विष्णु भगवान जी के वैकुंठ धाम में सदा के लिए स्थान मिल जाता है। भगवान विष्णु की पूजा में रात्रि काल व्यापनी चतुर्दशी तिथि को ग्रहण करना चाहिए और सूर्योदय के समय भगवान शिव जी की पूजा करनी चाहिए। सायंकाल काशी के पंचगंगा तीर्थ में स्नान करके भगवान बिंदु माधव की पूजा करें। पहले विष्णु कांची में स्नान करके भगवान अनंत सेन की पूजा करें, फिर रुद्र कांची में स्नान करके ओंकारेश्वर के अग्नि तीर्थ में नहाकर भगवान नारायण की रेतोदक में स्नान करके केदारेश्वर की, प्रयाग की यमुना में नहाकर भगवान वेणी माधव की और फिर गंगा में स्नान करके संगमेश्वर की पूजा करें। जो ऐसा करता है उसके सब प्रकार की संपत्तियां अधीन हो जाती हैं। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष में जो अंतिम तीन पुण्यमयी तिथियां हैं, वे त्रयोदशी, चतुर्दशी और पूर्णिमा कल्याण करने वाली मानी गई हैं। उनकी अति पुष्करणी संज्ञा है। वे सब पापों का नाश करने वाली हैं। जो मनुष्य पूरे कार्तिक मास में स्नान करता है, वह इन्हीं तीन तिथियों में स्नान करके पूर्ण फल का भागी होता है। त्रयोदशी में समस्त वेद जाकर प्राणियों को पवित्र करते हैं। चतुर्दशी में यज्ञ और देवता सब जीवों को पावन बनाते हैं और पूर्णिमा में भगवान श्री हरि विष्णु जी से अधिष्ठित संपूर्ण श्रेष्ठ तीर्थ ब्रह्मघाती और शराबी आदि सब पापी प्राणियों को शुद्ध करते हैं। जो गृहस्थ उक्त तीन तिथियों में ब्राह्मण कुटुंब को भोजन करवाता है, वह अपने समस्त पितरों का उद्धार करके परम पद को प्राप्त होता है। जो कार्तिक मास के अंतिम तीन दिनों में गीता पाठ करता है, उसे प्रतिदिन अश्वमेघ यज्ञ का फल प्राप्त होता है। जो उक्त तीनों दिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करता है, वह जल से कमल के पत्तों की भांति पापों से कभी लिप्त नहीं होता।
वैसा करने वाले कुछ मनुष्य देवता और कुछ सिद्ध होते हैं। कार्तिक मास की अंतिम तीन तिथियों में सब पुण्यों का उदय होता है। उनमें भी पूर्णिमा का महत्व सबसे अधिक माना गया है। पूर्णिमा को प्रातःकाल उठकर शौच स्नान आदि से निवृत्त होकर समस्त नित्य कर्मों की समाप्ति करके श्री हरि विष्णु भगवान जी का पूजन करना चाहिए। श्री राधा कृष्ण भगवान जी का पूजन करना चाहिए। बगीचे में अथवा घर पर भगवत भक्त पुरुष कार्तिक पूर्णिमा के दिन मंडप बनावें, उसे केले के खंभों से सुशोभित करें, उसमें आम के पल्लवों की बंधन वार लगावें और ऊख के डंडे खड़े करके उस मंडप को सजावें। विचित्र वस्त्रों से मंडप को अलंकृत करके उसमें श्री हरि विष्णु भगवान जी की पूजा करें। पवित्र, चतुर, शांत, ईर्ष्या रहित, साधु, दयालु, उत्तम वक्ता और श्रेष्ठ बुद्धि वाला पुराणज्ञ विद्वान वहां बैठकर पवित्र कथा सुनावें। पौराणिक विद्वान जब व्यास आसन पर बैठ जाएं, तब से लेकर उस प्रसंग की समाप्ति होने तक किसी को नमस्कार नहीं करे। जहां दुष्ट मनुष्य भरे हुए हों, जहां पर हिंसक प्राणी रहते हों अथवा जहां पर जुए का अड्डा हो, ऐसे स्थान में बुद्धिमान पुरुष पुण्य कथा नहीं कहे। जो शुद्ध और भक्ति से संयुक्त अन्य कार्यों की अभिलाषा न रखने वाले मौन, पवित्र और चतुर हों, वे ही श्रोता पुण्य के भागी होते हैं। जो मनुष्य बिना भक्ति के तथा अधम भाव लेकर पवित्र कथा को सुनते हैं, उनको पुण्य फल प्राप्त नहीं होता। मास के अंत में गंध, माल्य, वस्त्र, आभूषण तथा धन के द्वारा भक्ति पूर्वक पौराणिक विद्वान का पूजन करें। जो मनुष्य कल्याणमय पुराण कथा को सुनाते हैं, वे सौ कोटि कल्पों से अधिक काल तक ब्रह्मलोक में निवास करते हैं। जो पौराणिक विद्वान के बैठने के लिए कंबल, मृग चर्म, वस्त्र, चौकी अथवा पलंग देते हैं, जो पहनने के लिए कपड़े देते हैं, वे ब्रह्मलोक में निवास करते हैं। इतनी कथा सुनाकर आज देवऋषि नारद जी राजा पृथु से कहने लगे हैं कि हे राजन, यह कार्तिक मास के महात्म्य की कथा सब रोगों और संपूर्ण पापों को नाश करने वाली है। जो मनुष्य कार्तिक मास के महात्म्य की इस कथा को भक्ति पूर्वक पढ़ता और जो सुनकर धारण करता है, वह सब पापों से मुक्त होकर श्री हरि विष्णु भगवान जी के लोक में चला जाता है, अर्थात उसको सदा के लिए भगवान के वैकुंठ धाम में स्थान मिल जाता है। हे राजन, तुम्हारे प्रश्न के अनुसार मैंने कार्तिक मास के व्रत के उद्यापन की विधि को बताया है, कार्तिक मास के महात्म्य की कथा को सुनाया है। अब तुम्हारे मन में कोई प्रश्न हो तो तुम पूछ सकते हो। भगवत प्रेरणा के अनुसार मैं उसका उत्तर अवश्य दूंगा।
तो इस प्रकार कार्तिक मास महात्म्य के 33वें अध्याय की कथा का यहीं पर विश्राम होता है। आज देवऋषि नारद जी ने राजा पृथु से कार्तिक मास के व्रत की उद्यापन की विधि को इस कथा में बताया है। बड़ी सुंदर कथा सुनाई है और कार्तिक मास के महात्म्य की कथा का महत्व बताया है। तो इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से इस कथा को आपने सुना, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भगवान की अन्य कथाओं को आप सुन सकें। एक बात ध्यान में रखें कि कार्तिक मास के अंतिम 3 दिनों में पूरी श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति करें। कार्तिक मास के अंतिम 3 दिनों में जिसने सच्ची श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति कर ली, जिसने प्रातः स्नान करके सारा दिन भगवान के मंगलमय नामों का जाप किया, हर कार्य करते हुए जिसने अपने मन को भगवान में लगाकर रखा है, अंतिम 3 दिनों में जिसने ये शुभ कार्य किए हैं, उसको कार्तिक मास के पूरे व्रत करने का फल मिल जाता है। अर्थात 3 दिनों की भक्ति से पूरे कार्तिक मास के व्रत का फल मिल जाता है। इसलिए कार्तिक मास के अंतिम 3 दिनों में अर्थात 17, 18 और 19 नवंबर को आप पूरी श्रद्धा भावना से भगवान की भक्ति करें, प्रातः स्नान करें, भगवान की कथा सुनें, भगवान के मंगलमय नामों का जाप करें। इतना करने मात्र से आप सबको कार्तिक मास के पूरे महीने के भक्ति करने का फल मिलेगा। तो आपका फिर से धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की कार्तिक मास की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।